हेलो बच्चों, welcome to biology bomb. Myself Keshav Bansal and आज हम इस वीडियो में क्या स्टडी करेंगे। आज हम इस वीडियो में plant taxonomy के अंतर्गत documentation को स्टडी करेंगे। ठीक है, तो स्पेसिफिकली क्या स्टडी करना है हमें कि जो documentation है ये होते क्या है। और जैसे आपको documentation से पता चल रहा होगा कि जो भी ऐसा मटेरियल की जिसके अंदर हम डाटा स्टोर कर रहे हैं, ठीक है, कोई भी पेपर वर्क, ठीक है। documentation से क्या याद आता है, पेपर वर्क का ध्यान आता है। इस पेपर वर्क में क्या होती है, इंफॉर्मेशन स्टोर की जाती है। कौन सी इंफॉर्मेशन स्टोर की जाएगी, किस documentation की हम बात कर रहे हैं, टैक्सोनॉमिक documentation की, ठीक है, जिसमें टैक्सोनॉमिक इंफॉर्मेशन स्टोर की जाएगी, जैसे आइडेंटिफिकेशन, क्लासिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर, जो भी ये सारी इंफॉर्मेशन है, ठीक है। तो यही जो टैक्सोनॉमिक documentation होती है, इसके डिफरेंट टाइप्स देखेंगे हम, flora, monographs, manuals and keys. ठीक है, कीज इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हम कीज के टाइप्स भी देखेंगे। क्लियर। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं टैक्सोनॉमिक documentation क्या है। थोड़ा आइडिया मैंने आपको ऑलरेडी दे दिया है कि जो टैक्सोनॉमिक documentation है ये क्या एक लिटरेचर है, ठीक है, यानी ये पेपर वर्क है जिसमें हम क्या कर रहे हैं, इंफॉर्मेशन स्टोर कर रहे हैं। क्लियर। क्या इंफॉर्मेशन स्टोर कर रहे हैं, जो टैक्सोनॉमी से रिलेटेड है। और टैक्सोनॉमी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन होती क्या है कि कोई भी प्लांट है उसे उसके आइडेंटिफिकेशन के लिए, उसके क्लासिफिकेशन के लिए, उसके नॉमेनक्लेचर के लिए, उसके डिस्ट्रीब्यूशन के लिए जो भी सारी इंफॉर्मेशन है, ठीक है, वो इन लिटरेचर में स्टोर की जाती है। और उसका फ़ायदा क्या होता है, क्यों करते हैं हम ऐसा, ताकि स्टडी कर सके, तो ऑब्वियसली बात है इफेक्टिव स्टडी कर सके प्लांट्स की, ठीक है। और फॉर एग्जांपल रिसर्च वर्क में इसका बहुत हेल्प मिलता है कि लेट एक किसी वर्ल्ड के किसी पार्ट में साइंटिस्ट स्टडी कर रहे हैं, ठीक है, अब उन्हें एक नया पौधा मिला जो उन्हें नहीं पता, क्लियर। अब हो सकता है वो पौधा पहले से आइडेंटिफाई कर लिया गया हो, ठीक है, वो ऑलरेडी क्लासीफाई कर लिया गया हो, तो ये उन्हें कैसे पता चलेगा कि उनके पास सर्टेन मटेरियल होना चाहिए जिसके अंदर अगर किसी ने भी ये जो सारा लिटरेचर है, ठीक है, ये जो सारा डाटा है, टैक्सोनॉमिक डाटा, ये अगर फाइंड किया है, ये अगर आइडेंटिफाई किया है, अगर क्लासीफाई किया है किसी पौधे को, तो वो सारा डाटा पब्लिश किया जा सके, ठीक है, ताकि और लोगों को भी अवेलेबल किया जा सके। क्लियर। तो अल्टीमेटली क्या कर रहे हैं, प्लांट्स की स्टडी में हेल्प कर रहा है, ठीक है। एग्जाम्पल दे रखे हैं हम, Flora हो गया, जैसे Manuals हो गया, ठीक है, मोनोग्राफ, रिविजन्स, जर्नल्स, क्लियर, और कीज, ये सब चीज़ें, ये सब टैक्सोनॉमिक documentation के अंदर आती हैं। सो स्टार्ट करते हैं हम Flora से कि Flora क्या बला है। कि Flora में हम क्या पढ़ रहे हैं कि जो भी किसी एक पर्टिकुलर एरिया में कि कौन कौन से प्लांट्स प्रेजेंट हैं, ठीक है, किसी हम लेट किसी फील्ड ट्रिप पर गए, क्लियर, और हमने कोई प्लांट देखा और हमें पता नहीं प्लांट कौन सा, तो हम क्या करेंगे, उस जगह की हम Flora उठाएंगे, ठीक है। उस Flora में हमें पता चलेगा कि इस डेफिनेट एरिया के अंदर कौन कौन से प्लांट्स आते हैं, और वो हमें उस प्लांट जो Flora होगी उस एरिया की वो हमें बता दे कि इस क्या क्या इंडेक्स, एक तो इंडेक्स होगा, ठीक है, जिसमें नेम्स प्रेजेंट होंगे कि क्या क्या नेम है प्लांट्स के, क्लियर, और क्या उनकी हैबिटेट है, किस किस एरिया में पाए जाते हैं इसके अलावा भी, क्लियर, उस पर्टिकुलर एरिया के अलावा भी कहाँ कहाँ डिस्ट्रीब्यूटेड हैं वो प्लांट्स, और उस पर्टिकुलर एरिया में कहाँ डिस्ट्रीब्यूटेड हैं, किस रेंज में मिलेंगे। तो ये सब चीज़ें Flora में पता होती हैं, बताई जाती हैं, ठीक है। और ये जो अरेंज है सारी इन्फॉर्मेशन, ये एक पर्टिकुलर, ये नहीं कि रैंडमली अरेंज कर दिया, ठीक है, जैसे हर्बेरियम को भी हम अरेंज करते हैं पर्टिकुलर सिस्टम के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में बेंथम एंड हुकर के अकॉर्डिंग किया जाता है, जबकि ज़्यादा जो फॉरेन कंट्रीज़ है वहाँ पर एंगलन ट्रेंटिल का क्लासिफिकेशन यूज़ किया जाता है, कहीं पर हचिनसन का क्लासिफिकेशन भी यूज़ किया जाता है, ठीक है, हचिनसन का। फिर हम बात करते हैं Monographs की। तो Monographs क्या होते हैं? Monographs में क्या होता है, इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है लेकिन किसी सिर्फ एक टेक्सा के ऊपर, ठीक है, एक टेक्सॉन के ऊपर। यानी जो टेक्सॉन क्या होता है, अगर आपको पता होगा कि जो kingdom, division, class, order, family, genus, species, ये क्या है, सारे टेक्सॉन है, ठीक है। जो एक मोनोग्राफ होगी वो पर्टिकुलर एक टेक्सॉन को डेडिकेटेड होगी कि वो सिर्फ डिवीजन को आइडेंटिफाई करने के लिए या फिर किस ऑर्डर को आइडेंटिफाई करने के लिए। और इस जो ये मोनोग्राफ होगी जिस किसी भी एक टेक्सॉन के लिए डेडिकेटेड होगी, उस टेक्सॉन के बारे में क्या क्या इन्फॉर्मेशन, किस किस टाइप की इन्फॉर्मेशन प्रेजेंट होगी, cytological, genetical, morphological, anatomical, palaeobotanical and ecological, ठीक है। ये सारा का सारा डाटा उसमें अवेलेबल होगा एक टेक्सॉन के ऊपर, ठीक है, जिसके भी वो रिलेटेड होगी मोनोग्राफ, ठीक है। फिर हम बात करते हैं, जैसे मोनोग्राफ तो था कि पर्टिकुलर टेक्सॉन की किसी एक टेक्सॉन के लिए डेडिकेटेड होती है। जो Manuals होती हैं वो किसी एक पर्टिकुलर एरिया में, ठीक है, ये एक एरिया वाइज होती है कि एक पर्टिकुलर एरिया में कौन कौन सी स्पीशीज़ प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। तो हमें स्पीशीज़ का नाम पता चल जाता है इसके अंदर कि सिर्फ कौन एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर कौन सी स्पीशीज़ प्रेजेंट है। तो ये सारी हैं क्या, सारे की टैक्सोनॉमिकल टूल्स हैं, ठीक है, जो हमें टैक्सोनॉमी स्टडी करने में, प्लांट को आइडेंटिफाई करने में, क्लासीफाई करने में, सब चीज़ में हेल्प कर रहे हैं, ठीक है। सारे के सारे Manuals, Flora, मोनोग्राफ, keys जो हैं, सारे टैक्सोनॉमिकल टूल्स हैं, ठीक है। तो Manuals क्या कर रहे हैं, Manuals स्पीशीज़ का नेम बता रहे हैं उस पर्टिकुलर एरिया की। तो ये भी हमें किस में हेल्प कर रहा है, और की तरह आइडेंटिफिकेशन पर्पसेज में हेल्प कर रहा है, ठीक है जी। फिर आता हमारा keys टॉपिक, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Keys क्या होती हैं? Keys भी एक टैक्सोनॉमिक टूल है। कैसा टूल है? जो हमें आइडेंटिफिकेशन में हेल्प करेगा, ठीक है। जो ये तो पहले भी था जब तक हम पढ़ते आए हैं, बट यहाँ पर कुछ डिफरेंस होता है, ठीक है। क्या डिफरेंस होता है?
कि यहाँ पर जो हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं, ठीक है, इसका थोड़ा कॉम्प्लेक्स तरीका है कि हम चॉइसेस प्रोवाइड करवाते हैं, ठीक है। हम दो कंट्रास्टिंग चॉइस प्रोवाइड कराएंगे, यानी दो अपोजिट चॉइस, क्लियर, कि लेट ये ए है और ये बी है, ये दोनों अपोजिट चॉइस हैं, ठीक है। मैंने कहा यस तो इसने कहा नो, ठीक है। कि लेट फॉर एग्जांपल कि इससे मैं इजी कर देता हूँ कि इसमें लीव्स, ठीक है, लेट रेड हैं और इसमें लीव्स कैसी हैं, ठीक है, और इसमें लीव्स ग्रीन है, किसी किसी में लीव्स रेड मिल जाएंगी अगर, एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल है, ठीक है। तो अगर हमें पता चल रहा है, अभी देखो कंट्रास्टिंग करैक्टर्स हैं, ठीक है, कि या तो रेड होगी या फिर ग्रीन है, ठीक है, कि अपोजिट हैं, या फिर आप ऐसे कह सकते हो कि इसके अंदर जो कैलिक्स है होता है, जैसे नीचे भी एग्जाम्पल मैं आपको बताऊंगा अच्छे से, कैलिक्स जो है वो बेरी के अंदर प्रेजेंट है या नहीं है, तो अपोजिट करैक्टर हो गए। तो हम पता लगा सकते हैं कि अगर प्रेजेंट है बेरी के अंदर, ठीक है, तो हमने ए को चुन लिया, ठीक है, और ए को चुन के क्या हो सकता है हमें अब उस प्लांट का पता चल जाए कि ये कौन सा प्लांट है, ठीक है। या तो ये हो सकता है हमें प्लांट का पता चल जाए, ठीक है, और अगर हमें प्लांट का पता नहीं चलता तो हमें फर्दर चॉइस मिल जाएगी कि अच्छा बी तो कैंसिल हो गया, अब ए को चुन लिया, अब ए के बाद आपको फिर दो कंट्रास्टिंग चॉइसेस प्रोवाइड की गई। तो जिस तरह से हमें कंट्रास्टिंग चॉइस बार बार लिए जा रहे हैं, ठीक है, एक को हम एक्सेप्ट करेंगे दूसरे को रिजेक्ट कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, ये चॉइसेस हमें मिल रही हैं कंट्रास्टिंग करैक्टर्स के बीच में, ठीक है, हम उसके बीच में चॉइस ले रहे हैं, जो दो स्टेटमेंट्स मिल रही हैं हमें। ये जैसे मैं आपको पहले इसमें शो कर देता हूँ तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये क्या है, ये कीज़ हैं, ठीक है। ये कीज़ में आप ये देख रहे होंगे कि ये स्टेटमेंट प्रेजेंट है, ठीक है, ये दो कंट्रास्टिंग वन के अंदर ए एंड बी आ रहा है, तो 1A and 1B, clear. तो ये दो क्या है, ये दो कंट्रास्टिंग करेक्टर हैं, आप देख सकते हो, कंट्रास्टिंग यानी अपोजिट, कि फ्लावर्स क्रीम कलर्ड के, यहाँ पर फ्लावर्स व्हाइट है फिर वायलेट है। फ्रूटिंग कैलेक्स एंड जो है वो बेरी के अंदर आ रहा है, और यहाँ पर जो फ्रूटिंग कैलेक्स है वो बेरी के अंदर नहीं आ रहा है, ठीक है। तो या तो और हमें अब लेट ये एक्स प्लांट है, ठीक है, जो धतूरा है हमारे पास, हमें नहीं पता है धतूरा है, ठीक है, बट असली में धतूरा है और हमें आइडेंटिफाई करना हम धतूरा तक पहुंचेंगे कैसे, हमारे पास कीज अवेलेबल है। तो हमने क्या किया कि इन दो कपलेट्स को लिया, मतलब इन दो स्टेटमेंट्स को लिया, ठीक है। ये स्टेटमेंट कैसी है, कंट्रास्टिंग यानी अपोजिट स्टेटमेंट है। तो ये जो अपोजिट स्टेटमेंट आ रही है इसे हम क्या कह रहे हैं, कपलेट। ये जो दो अपोजिट स्टेटमेंट है, जो कंट्रास्टिंग स्टेटमेंट है, उससे हमने क्या नाम दे दिया, कपलेट, कि ये एक कपलेट हो गया, ठीक है। ऐसी जो अब हमने पता लगा लिया कि ये जो है इसके अंदर जो हमारे पास प्लांट है, ठीक है, इसके अंदर फ्रूटिंग कैलिक्स प्रेजेंट नहीं है बेरी के अंदर, तो मतलब 1A गलत हो गया, ठीक है, 1A wrong हो गया। हमें पता चला कि 1B, क्योंकि अगर 1A होता तो हमें एकदम पता चल जाता कि जो हमारा फ्लावर है वो क्यों कौन सा है, वो फाइसेलिस है, ठीक है। बट जब हमारे अंदर जो हमारे जो प्लांट्स है उसके अंदर कैलिक्स जो है वो बेरी के अंदर इंक्लोज नहीं है, तो अब हमें पता चलेगा कि फाइसेलिस नहीं है। तो अब हमें पता करना है अच्छा फिर ये कौन सा है, because हो सकता है कि सिर्फ एक, ज़रूरी थोड़ी कि एक ही प्लांट के अंदर जो कैलिक्स है वो बेरी के अंदर नहीं आता, हो सकता है कई सारे प्लांट हो जिसमें ऐसा होता है कि ये ज़रूरी तो नहीं कि फ्लावर सिर्फ एक ही प्लांट में वाइट होता है, है ना, ऐसा तो ज़रूरी नहीं। तो अभी भी हमें या तो एक पर्टिकुलर चॉइस मिल जाएगी, ठीक है, कि हमें पता चलेगा कि एक पर्टिकुलर प्लांट मिल गया, या फिर हमें फर्दर चॉइस मिलेगी उसके आगे कि अब आपको नेक्स्ट कपलेट चुनना है, ठीक है। अब हमने नेक्स्ट कपलेट चुना, वन, इसमें लिखा है कि बी अगर आप चुनते हो तो आपको किस पर जाना है, आपको सेकंड कपलेट पर जाना है। तो हमारे पास सेकंड कपलेट आ गया। अभी जो सेकंड कपलेट है आपको फिगर में दिख रहा होगा, ये जो सेकंड कपलेट है इसमें भी क्या है, इसमें भी दो कंट्रास्टिंग चॉइसेस हैं। देखो ध्यान रखना, एक कपलेट के अंदर दो कंट्रास्टिंग चॉइस आ रही हैं, ये दोनों कपलेट है। पहला कपलेट के अंदर दोनों कंट्रास्टिंग चॉइस है, दूसरा कपलेट है उसके अंदर भी दो कंट्रास्टिंग चॉइस है। ऐसे तीसरा कपलेट होगा उसके अंदर भी दो कंट्रास्टिंग चॉइस होंगी, ठीक है। तो कपलेट क्लियर हुआ। और ये जो कंट्रास्टिंग चॉइस है, ठीक है, ये चॉइस जो है ये स्टेटमेंट ही तो है, ठीक है। तो इन हर एक स्टेटमेंट को हम क्या नाम देते हैं, लीड। तो मैं ये कह सकता हूं कि हाँ, एक कपलेट के अंदर दो कंट्रास्टिंग स्टेटमेंट्स हैं, दो कंट्रास्टिंग चॉइसेस हैं, या फिर मैं कह सकता हूं इस एक कपलेट के अंदर दो कंट्रास्टिंग लीड्स हैं। क्लियर? ये contrasting choices, contrasting lead, contrasting statement एक ही बात हुई कि एक स्टेटमेंट को लीड कहा जा रहा है एक कपलेट के अंदर। क्लियर? अब लेट वापस टॉपिक पे आते हैं कि अब हमने वापस हमें चुनना है, ठीक है, क्योंकि हमारा प्लांट धतूरा है, ठीक है। तो हमने देखा कि इसके अंदर कोरोला जो है वो रोटेट नहीं कर रहा है और फ्रूट बेरी नहीं है, ठीक है। अगर होता तो हम क्या कहते हैं कि सोलेनम है, ठीक है। तो देख रहे हो आप, जैसे जैसे हम प्लांट, जैसे जैसे हम हर एक चॉइस लिए जा रहे हैं, एक चॉइस को हम एक्सेप्ट करते हैं और दूसरी को हम रिजेक्ट करते हैं। तो जैसे जैसे हम चॉइस लिए जा रहे हैं तो हम कुछ प्लांट्स को रिजेक्ट करते जा रहे हैं कि हाँ भाई सोलेनम नहीं है, फाइसेलिया नहीं है, ठीक है। और हर बार हम इस धतूरा के और क्लोज पहुंचते जा रहे हैं, ठीक है। हमें पता चला कि अच्छा 2A तो नहीं है, तो 2B से हमारा मैच करेगा, हाँ करोला जो है इसके अंदर फनल फॉर्म में है, ठीक है, फ्रूट जो है कैप्सूल है, बेरी नहीं है। अब हमें क्या मिला, हमें एक और कपलेट मिला इसके बाद, ठीक है, हमें ये थर्ड कपलेट मिला, इसके अंदर भी दो कंट्रास्टिंग लीड प्रेजेंट हैं। अब आपको समझ में आ रहा होगा, है ना, ये दो कंट्रास्टिंग स्टेटमेंट प्रेजेंट हैं। अब हमने देखा कि हमारे जो ये है प्लांट है इसके अंदर रेडिकल लीव्स प्रेजेंट नहीं है, ठीक है। तो अगर होती तो वो कौन सा होता, और निकोटियाना होता। तो हमने एक और प्लांट रिजेक्ट कर दिया। और इस बार जब हमने देखा अच्छा रेडिकल लीव्स हैं और रेडिकल लीव्स सॉरी एब्सेंट हैं, फ्लावर सॉलिटरी यानी अकेला है, ठीक है, और फ्रूट्स में प्रिकल्स प्रेजेंट हैं, ठीक है। तो अब सीधा यहाँ पर देखो, अब कोई और फर्दर चॉइस नहीं दी इन्होंने, अब इन्होंने सीधा कहा धतूरा प्लांट है, ठीक है। यानी अब ये जो सारे करेक्टर्स हैं, ये जो तीनों करेक्टर्स हैं किसी और में अवेलेबल नहीं होंगे, ठीक है, ये तीनों करेक्टर और जो ये सब हम चूज़ करते आए। तो हमने जो ये चॉइसेस करते जाए, हर एक करेक्ट चॉइस से हम क्या हुआ, जो हमने हर एक लेवल पर ली, ठीक है, एक जरूरी नहीं कि एक पहली चॉइस से आप हमेशा पहुंच जाओ, हो सकता है कि आपको कुछ चॉइसेस लेनी पड़ेंगी, ठीक है। जब आप हर एक लेवल पर चॉइसेस लेते जाओगे, या तो आप उस प्लांट के करेक्ट नेम पर आ जाओगे या फिर फर्दर चॉइस आपको लेनी होगी, ठीक है, और अल्टीमेटली आप उस नेम पर आ ही जाओगे जो करेक्ट नेम है। क्लियर। तो ये होता है जो की, ठीक है। एक बार रीड ले लेते हैं, फिर हम की के टाइप्स देखेंगे। तो कीज जो है टैक्सोनॉमिकल टूल हैं जो किस में हेल्प कर रही है, आइडेंटिफिकेशन में, और किस पर बेस्ड है अब हमें समझ में आ रहा है कि सिमिलैरिटीज एंड डिसिमिलैरिटीज के बेसिस पर। तभी तो हमने कंट्रास्टिंग करैक्टर्स चूज करे, ठीक है, कि किन करैक्टर्स के ज़्यादा सिमिलर है, तो हमने वो एक्सेप्ट कर लिया उन करैक्टर्स को, उन चॉइसेस को, और जो जिनके डिसिमिलर थे करैक्टर्स के वो हमने रिजेक्ट कर दिए और हम आगे बढ़ गए, ठीक है। तो कंट्रास्टिंग करैक्टर लिया हमने, और जो कंट्रास्टिंग करैक्टर है ये पेयर्स में प्रेजेंट है, है ना। पहले कि एक फर्स्ट वन कपलेट के अंदर दो कंट्रास्टिंग चॉइसेस प्रेजेंट हैं, तो वो जो ये पेयर में प्रेजेंट है इसे हम क्या कहते हैं, कपलेट। क्लियर। और ये जो चॉइसेस प्रेजेंट हैं, ये चॉइसेस हैं एक कपलेट के अंदर दो चॉइस जो हमें मिल रही हैं, इसे हम क्या कहते हैं, लीड, कि हर एक स्टेटमेंट क्या है, लीड, ठीक। और अगर हम करेक्ट चॉइस लेंगे तो हम या तो फर्दर चॉइस पर पहुंच जाएंगे, फिर उस प्लांट के करेक्ट नेम तक पहुंच जाएंगे, ठीक है। अब ये जो वो आता है, अच्छा एक बात और इम्पॉर्टेंट है कि लेट अब आपको पता करना है कि कौन सी फैमिली है, ठीक है। आप ये नहीं जानना चाह रही कौन सा जीनस है, ठीक है, आपने पता करना है फैमिली कौन सी है। तो फैमिली के लिए जो ये करेक्टर्स होंगे, जो ये कपलेट्स गिवन है ऑथर के द्वारा, ठीक है, ये फिक्स्ड होंगे, ठीक है, मतलब इनका सेट अलग है, आपको सेम चॉइसेस नहीं मिलेंगी, ठीक है। आपको एक फैमिली पता करने के लिए डिफरेंट चॉइस मिलेगी, डिफरेंट कीज मिलेंगी। क्यों? Because हमें पता है कि जो कीज का सिस्टम वो किस पर बेस्ड है, वो सिमिलैरिटीज एंड डिसिमिलैरिटीज के ऊपर बेस्ड है। और हमें पता है कि जैसे जैसे जितनी बड़ी टैक्सोनॉमिक कैटेगरी होती है उसमें उतनी डिसिमिलैरिटीज ज़्यादा होती हैं, ठीक है। तो हम सेम सेट ऑफ कीज जो हम स्पीशीज़ के लिए यूज़ करेंगे वो हम फैमिली या जीनस के लिए यूज़ नहीं कर सकते। तो ये बात इंपॉर्टेंट है कि जो डिफरेंट टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज हैं उनके लिए सेपरेट टैक्सोनॉमिक कीज रिक्वायर्ड होती हैं, अलग अलग सेट होते हैं, ठीक है। और जो कीज होती है एनालिटिकल होती है नेचर में। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ कीज की, ठीक है। जो कीज होती हैं दो टाइप की होती हैं। सबसे पहले आप ये देखो, सिंगल एक्सेस की और मल्टी एक्सेस की, ठीक है। अब हम बात करते हैं सिंगल एक्सेस की में। जो सिंगल एक्सेस की है, जैसा हमने जिस अभी स्टडी किया ऊपर, वो सिंगल एक्सेस की के अंदर आता है। क्यों आता है वो सिंगल एक्सेस की के अंदर? Because वहाँ पर हमने जो कीज मिली हैं वो हमने खुद से नहीं चूज़ किया, कि जैसे फॉर एग्जांपल जब हम चूज़ कर रहे हैं तो देखो ये जो कीज़ अवेलेबल हैं, ठीक है, हमने खुद से चूज़ नहीं करी, जो सीक्वेंस में अवेलेबल है कि आपने अगर 1A को चूज़ किया तो ये होगा, 1B को चूज़ किया तो उसके बाद आपको सेकंड कपलेट पर जाना पड़ेगा, आप इस पर नहीं पहुंच सकते एकदम से 3 पे, है ना। मतलब हम कपलेट्स को, हम कीज़ को खुद से चूज़ नहीं कर रहे, जिस भी ऑथर ने दिए हैं वो हमें फिक्स्ड सीक्वेंस में दिए हैं, ठीक है, कि पहले आपने इसे चूज़ करना है, उसके बाद अब लिखा है ना नंबर 2 पे जाओ, 3 पे नहीं जाओ, नंबर 2 पे जाओ, तो हम फिर 2 पे जाएंगे, ठीक है। तो हमारे पास ये इंडिपेंडेंस नहीं है, हमें जो भी पूरा मैनर है उसे फॉलो करना पड़ेगा, जो भी पूरा सीक्वेंस है उसे फॉलो करना पड़ेगा जो भी ऑथर ने दिया है, ठीक है। तो इसी अरेंजमेंट को, ठीक है, इसी टाइप की कीज़ को हम क्या कहते हैं, सिंगल एक्सेस की, ठीक है, या फिर डायकॉटमस की, ठीक है, क्योंकि इसमें सीक्वेंस और जो सारे स्टेप्स हैं सीक्वेंस का, जो स्टेप्स हैं आइडेंटिफिकेशन के फिक्स्ड हैं, ठीक है, कि 1 के बाद 2 ही चुनोगे, अगर ए होता है तो हमें आंसर मिलेगा, अगर बी नहीं है तो आपको फिर 2 ही जाना है, 2 ऑप्शन पर। फिर हम 2 पर आते हैं, ठीक है, हमें पता चलेगा 2B है, 2A नहीं है, ठीक है, तो हम किस पर जाते हैं, हम 3 पर जाते हैं। तो फिक्स सीक्वेंस में जो ऑथर ने प्रोवाइड किया है। और इसमें हम क्या कर रहे हैं, जो ये हम ऑलरेडी पता है कि मल्टीपल ऑल्टरनेटिव्स हर एक डिसीजन पॉइंट पे, ठीक है, हर एक कपलेट में हमें मल्टीपल ऑल्टरनेटिव मिल रहे हैं, ठीक है, जिसमें हम रिजल्ट चूज करेंगे। अगर हमने जो भी करेक्ट स्टेटमेंट चूज करी, ठीक है, उससे या तो हमें उस प्लांट का नेम मिल जाएगा, ठीक है, जैसे हम या तो यहाँ पर हमें प्लांट का नेम मिल गया, या फिर हमें नेक्स्ट चॉइस की तरफ इंडिकेट कर दिया गया, ठीक है, और अल्टीमेटली आगे जाकर हमें मिल जाएगा। क्लियर। तो यही बताया इसके अंदर। और फिर हम बात करते हैं कि दो टाइप्स की होती हैं कीज़, डायकोटोमस कीज़ या कहें सिंगल एक्सेस की, टू टाइप्स की होती हैं, intended keys and bracketed keys, ठीक है। Intended keys को योक्ड कीज़ भी कहते हैं। अब सिर्फ जो डिफरेंस है वो अरेंजमेंट का डिफरेंस है। कैसे, मैं आपको फिगर में दिखाता हूँ। देखो ये है एग्जाम्पल इंटेंडेड कीज़ का। तो इसके अंदर क्या है कि जो एक कपलेट है, ठीक है, ये फर्स्ट कपलेट है फर्स्ट लेवल पर, ठीक है, क्या तो फ्लावर जो हमें अगर जो फर्स्ट चॉइस लेनी है हमें, because fixed sequence है, तो हम सबसे पहले फर्स्ट इन 1 1 को ही चूज़ करेंगे, ठीक है। या तो फ्लावर्स का जो रेड शेड है वो रेड है या फिर वो रोज़ पिंक है, ठीक है। अगर हमने इसे चूज़ किया तो हम नेक्स्ट कपलेट पर आएंगे जो है second A and second B, ठीक। और अगर हमने 1B को चूज़ किया तो हमें नेक्स्ट कपलेट पर आना पड़ेगा जो है 3A and 3B। तो आप देख रहे होंगे कि अगर ये राइट मार्जिन है, ठीक है, ये राइट मार्जिन है, ये राइट वाला, और ये लेफ्ट मार्जिन है यहाँ पर, ठीक है, लेफ्ट मार्जिन है और ये राइट मार्जिन है। तो लेफ्ट मार्जिन से जो एक कपलेट है उसके अंदर जो दोनों स्टेटमेंट है वो सिमिलर डिस्टेंस पर है, इक्वल डिस्टेंस पर है, यानी कि 1A और 1B देखो लेफ्ट मार्जिन से इक्वल डिस्टेंस पर प्रेजेंट है, ठीक है। और जो 2A and 2B है वो लेफ्ट मार्जिन से इक्वल डिस्टेंस पर प्रेजेंट है, ठीक है। ऐसे जो 3A 3B है वो लेफ्ट मार्जिन से इक्वल डिस्टेंस पर प्रेजेंट है, जो 4A and 4B है वो लेफ्ट मार्जिन से इक्वल डिस्टेंस पर प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये किसके अंदर होता है, ये Bracketed की, सॉरी ये Intended कीज के अंदर होता है कि इसके अंदर हम जो चॉइस ले रहे हैं, जो कपलेट्स प्रेजेंट हैं वो लेफ्ट मार्जिन से इक्वल डिस्टेंस पर प्रेजेंट होंगे, बस इतनी सी बात है और कुछ बात नहीं है इसके अंदर, ठीक है। नेमिंग तो Bracketed कीज में भी कर रहे हैं। और Bracketed कीज के अंदर क्या होगा, Bracketed कीज के अंदर कि ये साइड बाय साइड अरेंज्ड है। देखो यहाँ पर क्या था, यहाँ पर ये सारी की सारी एक ही कोई इक्वल डिस्टेंस का मतलब नहीं कि सारी की सारी जो सेम लेवल है, ठीक है। यानी देखो यहाँ पर डिफरेंस क्या था कि आपने जब जो फर्स्ट लेवल चूज किया, जो आपको फर्स्ट कपलेट मिलेगा वो और कपलेट से जो फर्दर लेवल पर आप चॉइसेस लोगे उनसे डिफरेंट डिस्टेंस पर है, ठीक, खुद तो ये सेम डिस्टेंस पर है ही एक जो कपलेट है, ठीक है, लेकिन दूसरे लेवल ऑफ कपलेट से भी डिफरेंट डिस्टेंस पर है, ठीक है। ऐसी टू, तो देखो ये सेकंड लेवल आया 2A and 2B, अगर हम वन फर्स्ट है, ये है फर्स्ट लेवल, देखो आपको भी समझ में आ जाएगा, ये फर्स्ट लेवल ऑफ चॉइस है 1A या 1B। तो अगर मैं 1A को चूज करता हूँ तो सेकंड लेवल कौन सा आएगा, 2 एंड 2B, ठीक है, तो ये सेकंड लेवल हुआ, ठीक है। और अगर मैं 1B को चूज करता हूँ तो कौन सी चॉइसेस आएंगे हमारे पास, कौन सा कपलेट आएगा, 3 एंड 3B, ये भी तो सेकंड लेवल ऑफ कपलेट हुआ, तो ये भी सेकंड लेवल हो गई, फर्स्ट में दोनों आ रहे थे, ठीक है। तो आप देखोगे कि जो सेकंड लेवल है इक्वल डिस्टेंस पर है, है ना। अब हमने क्या किया, अब हमने अगर अब नेक्स्ट लेवल लिया, ठीक है, इसमें तो हमें हमेशा आंसर मिल जाएगा, तो इसमें उन्होंने फर्दर लेवल शो नहीं करे, लेकिन लेट हमें प्लांट जो है हमारा हमने आइडेंटिफाई करना है, ठीक है, और वो इन दोनों में से कोई भी है, क्लियर। तो हमने जब आइडेंटिफाई करेंगे तो जैसे जैसे हम चॉइस लेते जाएंगे तो हमें पता चलेगा कि ये तो है ही नहीं, ठीक है। फिर 1B choose किया हमने, 1B में भी पता चला कि 3A भी नहीं है, ठीक है, 3A भी नहीं है, तो हमें 3B पता चला। अब 3B में भी हमें दो चॉइसेस दी गई, ठीक है, हमें नेक्स्ट लेवल ऑफ कपलेट दिया गया। तो देखो अभी नेक्स्ट लेवल ऑफ कपलेट जो है ये 1 और फर्स्ट लेवल और सेकंड लेवल के कपलेट से डिफरेंट डिस्टेंस पर है। कहाँ से? फ्रॉम the left margin, इस लेफ्ट मार्जिन से डिफरेंट डिस्टेंस पर है, ये लेफ्ट मार्जिन है, इससे डिफरेंट डिस्टेंस पर आ रहा है, ठीक है। जबकि जो ये Bracketed कीज हैं ये आपको देखोगे कि ये सारे चाहे कोई सा भी लेवल है, लेकिन ये लेफ्ट मार्जिन से, ठीक है, लेफ्ट मार्जिन से ये इक्वल डिस्टेंस पर है और साथ में साइड बाय साइड अरेंज्ड हैं, कि यानी ये एक लेवल है ना तो ये साइड बाय साइड है, ये दूसरा लेवल तो साइड बाय साइड है, तीसरा लेवल तो साइड बाय साइड है, एक दूसरे के साइड में है बिल्कुल, ठीक है। तो ये सिर्फ अरेंजमेंट का डिफरेंस और कुछ नहीं है।
फिर आता है, और थोड़ा सा एक ये वाली बात है कि ये डिफिकल्ट होते हैं कंस्ट्रक्ट करने में, ठीक है, लेकिन ये यूज़र को ज़्यादा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती हैं, ठीक है। यही मेजर डिफरेंस है Bracketed और Intended कीज़ के अंदर। अब हम बात करते हैं मल्टी एक्सेस कीज़ की। तो मल्टी एक्सेस कीज़ को समझने के लिए हमें वापस ध्यान करना होगा कि हमने Single access कीज़ में क्या पढ़ा था। हमने Single access कीज़ में क्या पढ़ा था कि जो भी हमें सेट ऑफ कपलेट्स मिल रहे हैं, जो भी कीज़ हमें मिल रही हैं, कि 1 के बाद आपको 1A 1A और 1B है, उसके बाद आपको सेकंड लेवल ऑफ चुनना है। तो ये सारे स्टेटमेंट फिक्स्ड है, जो सारा सीक्वेंस है ये फिक्स्ड है, ठीक है, फिक्स्ड सीक्वेंस है ये, ठीक है। ये आता है Single access कीज़ के अंदर। तो इसमें यूज़र कुछ नहीं कर सकता, जो उसे कीज़ अवेलेबल है वो उसे चूज़ करनी होगी किसी सीक्वेंस में। लेकिन मल्टी एक्सेस कीज़ जो होती हैं यहाँ पर हमें फ़ायदा होता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर यूज़र जो है वो खुद से की को एंटर कर देता है, ठीक है। कैसे? फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक पौधा है, ठीक है, मुझे उस पौधे का पता लगाना है कि ये पौधा कौन सा है। तो लेट ये जो मेरा प्लांट है, ये मेरा प्लांट है, ठीक है, इस प्लांट के 3 करैक्टर्स हैं, ठीक है। प्लांट का करैक्टर है ए, बी एंड सी। भाई यही करैक्टर तो अब ऑब्वियसली बात है ये तीनों के तीनों करैक्टर किसी दूसरे प्लांट में प्रेजेंट नहीं होंगे, ठीक है। अगर लेट मैं चूज करता हूँ कि तीनों के तीनों इसके फुल करैक्टर ले लिए, इसके पास 3 ही करैक्टर है, ठीक है, तो ऑब्वियसली बात है ये सेम 3 करैक्टर किसी और में प्रेजेंट नहीं होंगे, ठीक है। तो मैंने क्या किया, मैंने कंप्यूटर में एंटर किया इस करैक्टर ए को, ठीक है, कि मुझे वो पौधे दिखा दो जिसमें भी ये करैक्टर ए आता है। तो मेरे पास एक लिस्ट आ गई, मेरे पास एक लिस्ट आ गई जिसके अंदर 5 प्लांट्स लिखे थे, ठीक है, जिसके अंदर ये करैक्टर 6 प्लांट्स लिखे थे लेट, जिसके अंदर ए करैक्टर पाया जाता है, ठीक है जी। अच्छा ये इतना हो गया, तो मैं थोड़ा सा मतलब मैंने जो बाकी प्लांट्स हैं उन्हें एलिमिनेट कर दिया, इससे जो पहले जो जितने भी सारे प्लांट्स हैं उन्हें एलिमिनेट कर दिया, ठीक है। अभी भी मैं पूरे प्लांट के नेम तक नहीं पहुंचा because मेरे पास अभी भी 6 नाम है, ठीक है। फिर मैंने क्या किया कि जो बी करेक्टर है अब इसे इनपुट किया, बी करेक्टर को इनपुट किया। तो बी करेक्टर को इनपुट करने के बाद मेरे कुछ ऑप्शंस एलिमिनेट हो गए कि भाई इनमें बी प्रेजेंट नहीं है। अब भी मेरे पास पूरा चॉइस नहीं आई, ठीक है, पूरा प्लांट का नेम नहीं आया because 3 अभी भी मेरे पास प्रेजेंट है। फिर मैंने सी करेक्टर को ऐड किया, सी करेक्टर को ऐड करने के बाद क्या हुआ कि अब मेरे पास जो और अल्टरनेटिव्स थे वो भी कट गए और पर्टिकुलर प्लांट का नेम आ गया। तो यहाँ पर आपने क्या नोटिस किया होगा, ये जो ए, बी और सी है, इस ये तो करेक्टर्स ही तो हैं और यही करेक्टर्स उन स्टेटमेंट में प्रेजेंट थे। तो यहाँ पर करेक्टर्स को मैं एंटर कर रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पर कोई सीक्वेंस में फॉलो नहीं कर रहा जो ऑथर ने दिया है, यहाँ पर करेक्टर को मैं एंटर कर रहा हूँ, ठीक है।
तो क्या करेगा यूज़र, किसी भी करेक्टर को एंटर करेगा, ठीक है, करेक्टर को सिलेक्ट करेगा तो लिस्ट आ जाएगी, ठीक है, कौन से पॉसिबल प्लांट्स हो सकते हैं, प्लांट स्पीशीज जिसके अंदर इस फीचर्स प्रेजेंट होंगे। फिर औरों को एलिमिनेट करूंगा और ऐसे करते करते मैं उस प्लांट के नेम को आइडेंटिफाई कर लूँगा, ठीक है, कौन सी प्लांट स्पीशीज़ है। तो हमें कंटिन्यू करते रहना है जब तक हमारे पास एक प्लांट बचे। क्लियर। यही होता है मल्टी एक्सेस कीज़ में और सिंगल एक्सेस कीज़ में डिफरेंस, ठीक है जी। तो जो आपका वीडियो था वो कंप्लीट हुआ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड जो भी सारे वीडियोज़ हैं उन्हें शेयर करें ताकि और की भी हेल्प हो सके। एंड प्लीज़ डोनेट करें ओनली 10 रुपीज़ पर मंथ। इससे आपकी लाइफ में, मेरी लाइफ में एंड इस वर्ल्ड में डिफरेंस क्रिएट होगा। And I will be more motivated कि मैं आपको नोबल सर्विस प्रोवाइड कर सकूँ, better books and take back कर सकूँ। So thank you from Biology Bomb, see you next time, take care.